Hello good morning students start करते हैं अपना लेसन टेन festivals बच्चों प्रीवियस वीडियो में हमने पढ़ा दिवाली, गुरपूरब एंड क्रिसमस आज हम पढ़ेंगे onam एंड pongal. आपको पता है onam कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है? onam कहाँ का फेस्टिवल है? यस केरला का। पायसम यहाँ का स्वीट डिश है, जो राइस से बनाया जाता है। और बोट रेसेस यहाँ पे इस दिन onam वाले दिन क्या हेल्ड होती है, क्या खेल होती हैं? बोट रेस। और pongal तमिलनाडु का फेस्टिवल है, तीन दिन ये मनाया जाता है। pongal में क्या होता है बच्चों? Pongal rice is made by boiling rice. उबाले हुए चावलों को दूध में बना के जगेरी बनाते हैं एक पॉट में। सेकेंड डे और द सन इज वर्शिप, सूर्य देवता की पूजा करते हैं। और थर्ड डे काऊ की पूजा करते हैं। थ्री डेज ये festivals चलता है। ओके स्टूडेंट, स्टार्ट करते हैं पेज नंबर सिक्स जीरो सिक्सटी से। Onam. Onam is celebrated by the people of Kerala. Onam कहाँ पे मनाया जाता है? केरला के पीपल मनाते हैं। पायसम या स्वीट डिश, एक मीठी डिश बनाई जाती है, उसको क्या कहते हैं? Payasam is made from rice is every home, जो कि चावल से बनाई जाती है और प्रत्येक घर में बनाई जाती है। जब केरल में onam सेलिब्रेट होता है स्टूडेंट्स, तो एक मीठी डिश बनाई जाती है, खाने का एक व्यंजन बनाया जाता है जिसे कहते हैं पायसम, और हर घर में बनाते हैं। Boat races are also held on this day. इस दिन क्या होता है? बोट रेसेस होती हैं। देखिए पिक्चर बनी हुई है, कितनी सुंदर सी बोट्स है, इनकी बोट की शेप्स भी अलग है हमारी बोट से, ठीक है। नेक्स्ट है pongal. Pongal is a festival of Tamil Nadu. Onam is a festival of Kerala and Pongal is a festival of Tamil Nadu. It is celebrated for three days. तीन दिन तक चलता है ये फेस्टिवल। ऑन द फर्स्ट डे, पहले दिन क्या होता है? Pongal rice is made by boiling rice, milk and jaggery in a pot. पहले दिन उबले हुए चावलों को बर्तन में दूध से पकाया जाता है, ठीक है बच्चों, जगेरी कहते हैं। ऑन द सेकेंड डे, दूसरे दिन क्या होता है? सन की पूजा की जाती है, सूर्य देवता की पूजा की जाती है। On the third day cow is worship. और तीसरे दिन क्या होता है? गाय पूजन किया जाता है, गौ पूजन किया जाता है। तो स्टूडेंट्स आपने देखा कि onam और pongal में किस क्या सेलिब्रेट किया जाता है। देखिए एक पिक्चर बनी हुई है, उसमें देखिए सभी लेडीज़, तमिलनाडु की सभी लेडीज़ क्या बना रही हैं? चा उबले हुए चावलों में दूध से पका रही हैं जगेरी, ठीक है, एक मिट्टी के बर्तन में। ये पिक्चर देखिए। तो आपका असाइनमेंट क्या है? आपको बताना है कि स्वीट डिश केरला की स्वीट डिश onam में केरला में क्या बनाया जाता है और तमिलनाडु में pongal के दिन कौन सी डिश बनती है। ठीक है स्टूडेंट, नाउ अब आती है हमारी टिक द करेक्ट आंसर की चांस। अब हम एक्सरसाइज शुरू करते हैं, page number six one sixty one, tick the correct answer. ये हमको टिक द करेक्ट आंसर अपनी बुक में ही करने हैं। Okay, now start it. Number one, Mahatma Gandhi is a birthday is celebrated as, option is A Independence Day, B Gandhi Jayanti, C Republic Day. तो राइट आंसर क्या है? C Gandhi Jayanti. Mahatma Gandhi's birthday is celebrated as Gandhi Jayanti. Number two, on Baisakhi people sing carol, B visit temples या सी भांगड़ा, डांस भांगड़ा। तो राइट आंसर है C dance bhangra. Number three and the last, tick the correct answer. On Diwali we light diyas, fly kites, eat payasam, payasam. तो राइट आंसर क्या है? लाइट दियाज। तो स्टूडेंट्स, इस टिक करेक्ट आंसर को आप अपनी फेयर नोटबुक में नहीं करोगे, सिर्फ बुक में ही करोगे। तो एक बार और देखते हैं, अगर हमारा इसमें से कुछ रह गया तो हम कर लेते हैं। और यही आपका असाइनमेंट भी है। एक दो असाइनमेंट मैंने आपको दिए हैं। फर्स्ट है कि onam फेस्टिवल में बनाए जाने वाले स्वीट डिश का नाम लिखना है और pongal फेस्टिवल में बनाए जाने वाले जो दूध एंड राइस से बनता है उस डिश को क्या कहते हैं उसका नेम लिखना है। Next tick the correct answer आपको अपनी बुक में करने हैं। तो स्टार्ट करते हैं एक बार और। Mahatma Gandhi is a birthday, Mahatma Mahatma Gandhi's birthday is celebrated as Gandhi Jayanti. On number two, on Baisakhi people dance bhangra. Baisakhi में पीपल्स क्या करते हैं? लोग डांस करते हैं, उस डांस को हम लोग क्या कहते हैं? भांगड़ा कहते हैं। Number three, on Diwali we light diyas in our house. तो हम लोग अपने घर में क्या करते हैं? दियाज जलाते हैं। रोशनी के लिए क्या जलाते हैं? दियाज। तो स्टूडेंट आप अपना असाइनमेंट करिए। Okay, good.